जैसी शम दोस्तों कैसे हैं सब बचो आज की वीडियो में बात करने वाला हूँ एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पर क्या है सर ये बचो ये है पास्ट एटेंट टेंड आफ सी एमे फाउंडेशन कि सी एमे फाउंडेशन में जो पास्ट एग्जमिनेशन पैटन जो र पास्टेंट है तो अपने हर एक दोस्त के साथ शियर करना ना भूले बच्चो जिने सच में इनकी जरुवत है तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को बच्चो अगर देखा जाए पास्ट ट्रेंड को तो बच्चो मैं कहूं कि जून जून दो हजार उन्नीस की मैं अगर बात करूँ और दिसंबर दो हजार उन्नीस की बात करूँ यहां पर पास परसेंटेज जो लगबक था आपका 75 परसेंट था CMA Foundation की बात कर रहा हूं और यहां पर यह 79 परसेंट था ठीक है दो हजार उन्नीस की बात कर रहा हूं इसके बात से दो हजार बीस एकिस ठीक है बाइस यहां पर आपका ऐसा कोई देखने को नहीं मिला ठीक है आइसी एमाई ने ऐसा कोई रिलीज नहीं किया तो इससे यह माना जा रहा है कि लगबक जो पास परसेंटेज रहता है CMA Foundation का वो 75 परसेंट से लेकर 79 परसेंट के बीच में ही देखने को मिलता है मेरी बच्चों am I right? yes अब बच्चे क्या करते हैं। बच्चे को हलके में लेते हैं कहते हैं अरे 75% पास परसेंटेज यह क्या बात है ठीक है बिलकुल हलके में लेते हैं तेहारी नहीं करते है और इसका जो ultimate result उन्हें भुगतना पड़ता है बच्चों वह intermediate और final में भुगतना पड़ता है जहांपे result का जो पास percentage रह जाता है वह आपका 7% से लेकर 11% के बीच में रह जाता है यह सबसे बड़ी कमी है बच्चों ध्यान से समझने हैं पेपर है वह आप लोग का क्या offline mode में 50 question आने हैं ह अगर भी तभी कर पाओगे जब आपका foundation अच्छा जाएगा foundation आपका concept अच्छा होगा तभी आप intermediate और final के examination निकाल पाएंगे ठीक है तो उमीद करता हूं बच्चों मेरी इस बातों पर आपने बड़े गौर करना है ठीक है ध्यान से गौर करो इस बातों को और पड़ाई म में जूड़ जाओ concept clear करो तभी बच्चों आप CMA clear कर पाएंगे वीडियो पसंद आई हो तो ज्यादा से ज्यादा बच्चों तक share करना है बच्चों मिलते हैं अंगली वीडियो में तब तक के लिए जैस्री शाम